Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. और इस वीडियो में हम बात करेंगे leadership styles के बारे में। सो leadership style से रिलेटेड बहुत सारा कंटेंट आपको ऑलरेडी बुक्स में मिल जाता है, आपके नोट्स में मिल जाता है, बट समझ नहीं आ रहा है तो let's see short में ओवरव्यू ले लेते हैं हर एक स्टाइल का, और जैसे कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा और फिर आप अपने नोट्स से भी पढ़ सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि आप यही सेम नोट्स फॉलो करो, है ना। सो ये सिर्फ एक अंडरस्टैंडिंग बनाने के लिए है। सो सबसे पहले ऑटोक्रेटिक एंड अथॉरिटेरियन लीडरशिप, ये क्या होती है? ये एक समझ लीजिए एक ऐसी लीडरशिप है जिसमें स्ट्रॉन्ग कंट्रोल रहता है ओवर द ग्रुप, यानी कि ऐसा मान के चलती है, ऐसा मान के चला जाता है इस leadership style में कि जो ग्रुप है वो इनकैपेबल है ऑफ मेकिंग डिसीजन, मतलब ग्रुप के मेंबर्स डिसीजन नहीं ले पाएंगे, जो भी है वो लीडर को ही बताना है, और लीडर का यहाँ पे एक स्ट्रिक्ट कंट्रोल रहता है, एक स्ट्रॉन्ग कंट्रोल रहता है। आपको अगर ये एक लाइन में समझना हो तो autocratic leadership style वो होती है जैसे हिटलर की, मतलब डिक्टेटरशिप टाइप की, जो लीडर चाहेगा वही होगा, ठीक है। यहाँ पे ये अज्यूम की करके चला जाता है कि जो इंडिविजुअल्स हैं यानी जो ग्रुप मेंबर्स हैं वो मोटिवेटेड होते हैं एक्सटर्नल फोर्सेस से, और वो एक्सटर्नल फोर्सेस क्या होंगे कि अगर पावर का यूज़ किया जाएगा, लीडर अपनी पावर का यूज़ करेगा, अपनी अथॉरिटी का यूज़ करेगा, नीड फॉर अप्रूवल का यूज़ करेगा, तो जाके वो जो वर्कर्स हैं वो काम करेंगे, ग्रुप काम करेगा। इस तरीके की जो अजम्पशन है वो इस leadership style में देखने को मिलता है। नेक्स्ट हो गया हमारा democratic leadership. So democratic leadership style वो है जो कि आप एक लाइन में समझो तो जैसे हमारा डेमोक्रेसी है, हमारे इंडिया में डेमोक्रेसी है ना, मतलब गवर्नमेंट जो है वो लोगों की द्वारा बनाई जाती है, गवर्नमेंट लोगों की सुनती है, और सब ऐसा नहीं कि सिर्फ गवर्नमेंट अपनी अपनी चला जाए, तानाशाह जो डिक्टेटरशिप जो यहाँ हमें यहाँ देखने को मिल रही थी, ऐसा कुछ नहीं होता है। सो democratic leadership style वो होती है जहाँ पे लीडर मेंबर्स की बात सुनता है, ओपिनियंस उनके भी कंसिडर करता है और तब जाके डिसीजन लेता है, ठीक है। नेक्स्ट हो गया आपका bureaucratic leadership style. So bureaucratic leadership style वो होती है जो कि पॉलिसीज़ एंड रूल्स पे रिलाई करती है। मतलब यहाँ पे जो लीडर है उसको उसका ये मानना है कि लीडर्स जो है ना तो खुद डिसीजन ले पाता है और ना ही फॉलोअर्स, मतलब जो ग्रुप मेंबर्स हैं वो भी डिसीजन नहीं लेंगे, लीडर भी डिसीजन नहीं लेगा। लीडर हमेशा पॉलिसीज़ और रूल्स को फॉलो करते हुए डिसीजन बनाएगा, तो उसको कहते हैं ब्यूरोक्रेटिक leadership style. नेक्स्ट आता है आपका फोर्थ नंबर पे लेसेज फेयर leadership style, और इसको फ्री रेन leadership style भी बोलते हैं। इसमें क्या होता है कि इसमें जो सब ऑर्डिनेट्स हैं, मतलब वही एम्प्लॉयज़ या ग्रुप मेंबर्स कह लो, ये मोटिव ऐसा लीडर अज्यूम करके चलता है कि जो सब ऑर्डिनेट्स हैं वो मोटिवेटेड रहते हैं इंटरनल ड्राइव से एंड इम्पल्सिस से। मतलब सिंपल बात यह है, यहाँ पे जो लीडर है वो कोई भी डायरेक्शन प्रोवाइड नहीं करता है कि आपको कैसे काम करना है, कोई भी इंस्ट्रक्शन नहीं देता है ग्रुप मेंबर्स को, और ग्रुप मेंबर्स बिल्कुल फ्री होते हैं डिसीजन लेने के लिए, और वही उस आ, मतलब उस इंस्टीट्यूट के लिए जो बेटर है, किस तरीके से गोल अचीव करने हैं, वो वहाँ के ग्रुप के जो उस इंस्टीट्यूट के जो वर्कर्स होते हैं वही डिसीजन ले लेते हैं। तो यहाँ पे कन्फ्लिक्ट के चांसेस बढ़ जाते हैं इसी वजह से, ठीक है। नेक्स्ट आपके कुछ आते हैं emergent leadership styles. So emergent leadership styles में situational leadership style, transformational and transactional को रखा गया है। तो हम एक एक करके देखेंगे। Situational leadership style क्या होती है। सिचुएशनल लीडरशिप क्या होती है, पहली बात तो ये डेवलप की थी और स्टडी की थी by Kenneth Blanchard and Paul Hersey ने, ठीक है। इसको डेवलप किया था और इसको स्टडी किया था इन दोनों ने। एंड ये एक ऐसा स्टाइल है जो चेंज होता है अकॉर्डिंग टू सिचुएशन, कि मतलब अगर सिचुएशन डिमांड कर रही है तो सिचुएशन के अकॉर्डिंग चेंज हो जाओ, राइट। फॉर एग्जांपल कोई फैशन इंडस्ट्री है और अगर वो अपना fashion time to time change नहीं करेगी, वही पुराना फैशन फॉलो करती रहेगी, तो फिर वो फ्लॉप हो जाएगी, राइट। तो सिचुएशनल लीडरशिप जो है वो सिचुएशन के अकॉर्डिंग अपने आप को चेंज करती रहती है। अब यहाँ पे एक डायग्राम है, उसके थ्रू आप ये समझ सकते हो कि style one, style two, style three और स्टाइल फोर ये सब क्या होता है, ठीक है। सो स्टाइल वन में ये है स्टाइल वन, एस वन, ये है एस टू, ये एस थ्री और ये एस फोर, है ना, दिख रहा होगा आपको, ठीक है। तो यहाँ पे आप एक ग्राफ देख रहे हो और ग्राफ के वाई एक्सिस पे सपोर्टिव बिहेवियर है और ग्राफ के एक्स एक्सिस पे डायरेक्टिव बिहेवियर है, ठीक है। सो अगर हम बेसिकली मोटा मोटा समझें तो एस वन, अगर एस वन को देखें तो एस वन में सबसे ज़्यादा डायरेक्टिव बिहेवियर ज़्यादा है और सपोर्टिव बिहेवियर कम है, ठीक है। एस वन जो है वो ऐसे लोग हैं जिनको हमें डायरेक्शंस देने की ज़रूरत है, ज़्यादा से ज़्यादा डायरेक्शंस देने की ज़रूरत है, डायरेक्शन के साथ टास्क रिलेटेड डायरेक्शन, है ना। सो एस वन वो पीपल होंगे जिनको हम डायरेक्ट हमें बताना है कि तुम ये काम कर लो और वो जाके ये काम कर देंगे। तो एस वन ज़्यादातर वो लोग होते हैं, आप यहाँ पे भी देख सकते हो, एस वन वो लोग होते हैं जो जैसे कोई ऑर्गेनाइजेशन में न्यू न्यू एम्प्लॉइज़ होते हैं, न्यू न्यू एम्प्लॉइज़ ने आके ज्वाइन किया होता है, तो स्टार्टिंग में वो बहुत एंथुसियास्टिक होते हैं, पूरे you know energy से भरे होते हैं और उन्हें कोई भी टास्क बोल तो जल्दी जल्दी टास्क ख़त्म करके आते हैं।
राइट। तो ये हो गया हमारी S one style. S two style ना, एस टू स्टाइल में कोचिंग और सेलिंग बोला गया है इसको एस टू को। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप देखो डायरेक्टिव बिहेवियर एस टू के अकॉर्ड का ग्राफ ये जा रहा है, ठीक है, ये एस टू का ग्राफ है। यहाँ पे डायरेक्टिव बिहेवियर थोड़ा कम हुआ है और सपोर्टिव बिहेवियर ज़्यादा है, यानी कि एस टू में ऐसे लोग हैं जिनको हमें डायरेक्शन देने की ज़रूरत नहीं है, बताने की ज़रूरत नहीं है कि आपको क्या काम करना है क्या काम नहीं करना है, उन्हें पता है कि कौन सा काम करना है, लेकिन हमें उन्हें कोचिंग थोड़ा सपोर्ट करने की ज़रूरत है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो एस टू में लिखा भी हुआ है, क्योंकि ऐसे लोग स्किल्स जानते हैं, ठीक है, क्या काम करना है कैसे करना है वो जानते हैं, बट इनमें कॉन्फिडेंस की कमी होती है, लैक कॉन्फिडेंस। तो ऐसे लोगों को हमें एस टू में इसीलिए लिखा गया क्योंकि ऐसे लोगों को हमें थोड़ा सा कोचिंग या थोड़ा सा एडवाइस, थोड़ा सपोर्ट देना होता है। फिर आते हैं आपके एस थ्री। एस थ्री जो है, थोड़ा मैं क्लीन कर देती हूँ इसको, ठीक है, अभी अभी ठीक लग रहा है। एस थ्री जो है इसका ग्राफ अगर आप देखोगे तो यहाँ पे डायरेक्टिव बिहेवियर और कम हो गया है और यहाँ पे भी सपोर्टिव बिहेवियर ज़्यादा है। इसका मतलब एस थ्री में वो लोग आएंगे सेम एस टू की तरह ही, जिनको हमें कुछ बताने की ज़रूरत नहीं कि आप ये काम कर लो वो काम कर लो, उन्हें सारा काम आता है, उन्हें कोई काम सिखाने की ज़रूरत नहीं है, बट उनको बहुत सारा सपोर्ट की ज़रूरत है। तो इस तरह की जो एस थ्री है उसको पार्टिसिपेटिंग या सपोर्टिंग स्टाइल कहते हैं। और ये लोग भी एबल टू डू, ठीक है, एस थ्री वाले लोग भी ऐसे होते हैं जो कोई भी काम करने के लायक हैं, बट इनमें कमिटमेंट की कमी है। तो कमिटमेंट की कमी है तो हम इन्हें थोड़ा काउंसिल करेंगे, थोड़ा पुश करेंगे, थोड़ा मोटिवेट करेंगे, तो ये अच्छे से टास्क अचीव कर लेंगे। फिर आते हैं एस फोर। एस फोर वो लोग हैं जिनको ना तो हमें सपोर्ट कर, सपोर्टिव बिहेवियर भी कम है और डायरेक्टिव बिहेवियर भी कम है। मतलब इनको ना तो हमें कोई भी चीज़ बताने की ज़रूरत है कि कोई काम कैसे करना है, ना ही हमें इन्हें सपोर्ट करने की ज़रूरत है। ये वो लोग हैं जो सारे काम आराम से कर सकते हैं, इनको कोई भी काम दे दिया जाए, डेलीगेट कर दिया जाए तो ये आराम से कर लेंगे, इनको हम आसानी से रिस्पॉन्सिबिलिटी दे सकते हैं। तो इसीलिए यहाँ पे एस फोर में लिखा है एबल टू डू एवरीथिंग। ये वो लोग हैं जो कोई भी काम आसानी से कर सकते हैं किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट इसमें दो चीज़ें और रह गई हैं, दोनों, ये दोनों चीज़ें और समझ लेते हैं, ट्रांसफॉर्मेशनल लीडरशिप और ट्रांसफॉर्म, ट्रांसैक्शनल लीडरशिप, ठीक है। सो ट्रांसफॉर्मेशनल लीडरशिप जो है ये वो लीडरशिप है जिसमें मोटिवेशन देखने को मिलता है। ट्रांसफॉर्मेशन मतलब इनोवेशन है ना, कहते हैं ना ट्रांसफॉर्म कर दे, ऐसा आइडिया जो वर्ल्ड ट्रांसफॉर्म कर दे। तो यहाँ पे इनोवेटिव आइडियाज़ को प्रमोट किया जाता है और यहाँ पे जो लीडरशिप है वो प्रोएक्टिव रोल में रहती है। नेक्स्ट ट्रांजैक्शनल लीडरशिप की अगर बात करें तो यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे जो वर्कर्स हैं ना, उनको उनसे काम करवाने के लिए उन्हें रिवॉर्ड या पनिशमेंट सिस्टम के थ्रू काम करवाया जाता है। यहाँ पे कोई मोटिवेशन नहीं देखने को मिलता है। यहाँ पे ऐसा मानना है इस स्टाइल में, ट्रांजैक्शनल लीडरशिप में, कि काम करवाना है तो या तो आप रिवॉर्ड दो या पनिशमेंट दो, इस तरीके से। और वर्कर्स यहाँ पे सेल्फ मोटिवेटेड नहीं होते हैं।
ठीक है, ये लीडरशिप रिस्पॉन्सिव होती है एंड ये transaction leadership work works within an organization structure and never deviate, और ये ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग काम करती है और उससे कभी डेविएट नहीं होती है। ठीक है, तो ये हो गई आपकी leadership styles in a very short way, जिससे कि आपको अब अब आप खुद से पढ़ोगे भी या बुक से पढ़ोगे तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि क्या ओवरव्यू मिल गया आपको, है ना। तो इस तरीके के और वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर सकते हो। बट मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि आपको अगर सारे ई बुक्स, सारे लेक्चर नोट्स और सारे एंट्रेंस मटेरियल अगर चाहिए तो आप इजीली एक्सेस कर सकते हो हमारे telegram channel को, जिसका कि लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स इस का सिंबल इस तरीके से होता है, वीडियो के नीचे आपको दिख जाएगा। ठीक है, किसी भी तरीके की पर्सनल क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में या फिर इंस्टाग्राम पे भी पूछ सकते हो। So thank you and have a good day.